uttar chhayawadi kavya की अंतर्वस्तु, अर्थात uttar chhayawadi काव्य में क्या चीजें देखने को मिलती हैं, कवि क्या चीजें यहाँ उद्घाटित करता है, उसी पर चर्चा यहाँ पर हम करेंगे। uttar chhayawadi काव्य की राष्ट्रीय सांस्कृतिक धारा में अंतर्वस्तु के तौर पर यथार्थ का बढ़ता दबाव, संघर्ष की अभिव्यक्ति, हृदय और बुद्धि का द्वंद्व, मनुष्य में सहज और सरलता, सहजता और सरलता, आवेग, मस्ती और फक्कड़पन आदि चीजें अंतर्वस्तु के तौर पर हमें उत्तर छायावादी युग में दिखाई देती हैं। इस पर हम यहाँ चर्चा करेंगे। चलिए पढ़ते हैं। सबसे पहले हम यथार्थ के बढ़ते दबाव को देखेंगे कि किस प्रकार यहाँ पे यथार्थ का दबाव बढ़ रहा था, यानी कि यथार्थवादिता किस तरीके से हावी हो रही थी। उत्तर छायावादी कविता के आरंभ में जो यथार्थ और आदर्शवाद का तनाव उत्पन्न हुआ था, उसमें यथार्थ का दबाव बढ़ता चला गया और अंत में यही हावी हो गया। यद्यपि आदर्श को नकारे जाने की प्रवृत्ति आरंभ नहीं हुई थी, यानी कि आदर्श को नकारा नहीं गया था उत्तर छायावाद में, जबकि यथार्थ की पकड़ मजबूत हो चुकी थी, किंतु इस आदर्श के साथ यथार्थ के असामंजस्य के कारण आदर्श को प्रायः उपेक्षित किया गया, यानी कि यथार्थवादिता को ज्यादा महत्व दिया गया और यथार्थ के प्रवाह को ही वाणी दी गई। कविता में, इस समय की कविता में आध्यात्मिक अनुषंग खत्म होते गए और अनुभूत सत्यों के सहज सरल अभिव्यक्ति आरंभ हुई, यानी कि इंसान जो देखता था, कवि जो देखता था, जो यथार्थ देखता था, उसी को चित्रित करने का, ज्यों का त्यों चित्रित करने का प्रयास करता था। व्यक्तिगत व्यथाएं, व्यक्तिगत अनुभूतियां, ये सारी चीजें इस समय कवि के द्वारा व्यक्त की जाने लगी और इसे व्यक्त करने के लिए इसे यथार्थ रूप में व्यक्त किया जाने लगा और इसके लिए आध्यात्मिकता का सहारा लेना अब कभी जरूरी नहीं समझता था। जैसे हरिवंश राय बच्चन की कविता का एक उदाहरण लें कि कितना अकेला आज मैं संघर्ष में टूटा हुआ, दुर्भाग्य से लूटा हुआ, परिवार से छूटा हुआ, किंतु अकेला आज मैं। तो इस तरीके की कवियाँ, कविता और पंक्तियां अपने को देखने को मिलती हैं। और छायावादी कविता का लक्ष्य जहां एक कर दे पृथ्वी आकाश था, वहीं उत्तर छायावादी कविता मिट्टी की ओर अग्रसर हुई, यानी कि इसमें यथार्थवादिता ज्यादा है। वास्तविकता के इस ग्रहण के कारण काव्य में कल्पना और स्वप्न की भूमिका अप्रासंगिक जान पड़ने लगी और आध्यात्मिक कविता के आंतरिक अनुभव के बजाय ओढ़ी हुई दार्शनिकता के रूप में व्यक्त होने लगी। जैसे दिनकर जी की पंक्तियाँ देखें तो व्योम कुंजों की परी कल्पने, भूमि को निज स्वर्ग पर ललचा नहीं, उड़ न सकते हम तुम्हारे स्वर्ग तक, शक्ति है तो आ बसा अलका यहीं। यानी कि हम उड़कर स्वर्ग तक नहीं आ सकते। यहाँ देखिए धरती को स्वर्ग तक पहुँचाने की कोई बात नहीं, यहाँ स्वर्ग को ही कहा जा रहा है कि अगर तुम आ सकते हो तो इस धरती पर आओ, क्योंकि हम उड़ नहीं सकते। यानी कि किस तरीके का यथार्थ यहाँ पर देखने को मिलता है। उसके बाद जो अगली अंतर्वस्तु है वो है संघर्ष की अभिव्यक्ति। इसमें हमें संघर्ष बहुत देखने को मिलता है इस काल की कविता में। इस साहित्य में युगीन वास्तविकता सामाजिक व राजनीतिक आंदोलनों से प्रेरित होकर काव्य में संघर्ष के सीधे चित्रण के रूप में व्यक्त हुई है। राष्ट्रीय संघर्ष ने काव्य के उग्र राष्ट्रीय स्वरों को आवाज दी। जैसे नवीन जी की पंक्तियाँ हैं कि है बलिबेदी सखे प्रज्वलित, मांग रही ईंधन छड़ छड़, आओ युवक लगा दो तुम अपने यौवन का ईंधन, भस्म सात हो जाने दो ये प्रबल उमंगे जीवन की, अरे सुलगने दो बलिबेदी, चढ़ने दो बलि जीवन की। तो इस प्रकार की पंक्तियाँ यहाँ पर दिखाई देती हैं। वैयक्तिक स्तर पर सामाजिक रूढ़ियों के सीधे नकार तथा मर्यादाओं की उपेक्षा के रूप में यह संघर्ष अभिव्यक्त हुआ। और इस कविता में संघर्ष और तजन्य असफलता से उत्पन्न निराशा, हताशा और अवसाद का भी चित्रण अपने को मिलता है। बच्चन, अंचल, नवीन आदि कवियों की कविताओं में इसके उदाहरण मिलते हैं, हम इसे पाते हैं। जैसे एक उदाहरण लें, है नहीं स्कंद पर उत्तरीय, लिपटा है सौ आकांक्षा का, मैं मानव विभ्रम डोल रहा, लादे बोझा निजवांछा का। इसी तरीके की पंक्तियाँ ये नवीन जी की हैं। अब हृदय और बुद्धि का द्वंद्व भी यहाँ विद्यमान है। जैसे बदले हुए यथार्थ में पुराने आदर्शों को यथावत स्वीकार कर लेने के कारण जो असामंजस्य उत्पन्न हुआ, उसका एक लक्ष्य हृदय और बुद्धि के द्वंद्व के रूप में प्रकट हुआ। इस द्वंद्व की शुरुआत कामायनी से देखी जा सकती है, जो कि हमें छायावादी कृति के रूप में हमारे सामने आती है। और इस द्वंद्व में उत्तर छायावादी कवियों ने प्रायः कामायनी के पथ का ही अनुसरण किया। हृदय या भावना को बुद्धि या तर्क पर वरीयता दी। यह हृदयवाद या बुद्धि विरोध इस युग में दिनकर, बच्चन, नरेंद्र और नवीन में कुछ न कुछ रूप में विद्वान रहा है। जैसे दिनकर जी की पंक्तियाँ देखें, ज्ञान की आराधना दिन का शयन है, क्लेश से निसार केवल कर्म से है। दर्शनों से सिद्धियाँ किसको मिली हैं, जीवन का उद्धार केवल धर्म से है। तो यहाँ देखिए जो आदर्श हैं वो यहाँ पर आ रहे हैं कि जीवन, जीव का उद्धार केवल धर्म से है। बुद्धि इन्हें अक्सर बेधड़क कर्म पथ पर जाने से बरसती है, रोकती है। इसलिए मानव धर्म दर्शनों से अधिक वरेण्य जान पड़ता है, यानी कि दर्शनों को अधिक वर्ण करने वाला जान पड़ता है। और बुद्धि बल की अपेक्षा रक्त के आवेग से प्रेरित बाहुबल की आवश्यकता यहाँ पर जान पड़ती है, अपने को दिखाई देती है। और आगे बात करें तो इसकी अगली अंतर्वस्तु जो यहाँ पे विद्यमान रह, रही है पूरे उत्तर छायावाद में, वह है सहज सरल मनुष्य। उत्तर छायावादी कविता के इसी भीतरी या सहज सरल मनुष्य की कविता के रूप में उद्धृत किया जाता है, यानी कि यहाँ के मनुष्य में, इस युग के मनुष्य में सहजता है, सरलता है। यह मनुष्य अपनी हृदय की पुकार सुनता है, रक्त के आवेग का विश्वास करता है, अपनी भावनाओं को छिपाना जानता नहीं है, अपने को सच्चा या बड़ा बताने के लिए छल छद्म नहीं करता। जैसे बच्चन जी की पंक्तियाँ हैं कि मैं छिपाना जानता तो जग मुझे साधु समझता, शत्रु मेरा बन गया है छल रहित व्यवहार में मेरा। ऐसे ही बच्चन जी की कुछ और पंक्तियाँ हैं कि पाप ही की गैल पर चलते हुए पाँव मेरे हंस रहे हैं उन पदों पर, पगों पर जो बंधे हैं आज घर में। यानी कि पाप ही की गैल पर चलते हुए पाँव मेरे हंस रहे हैं उन पगों पर जो बंधे हैं आज घर में। तो इस तरीके की पंक्तियाँ यहाँ पर सहज सरल मनुष्य को दिखाती हैं। इंसान में इंसानियत है, इंसान गलतियाँ भी करता है, इंसान में कुछ अच्छाइयाँ होती है, कुछ बुराइयाँ होती हैं। इंसान नितांत उसका दैवीकरण नहीं कर दिया गया है, इंसान को देवता नहीं बना दिया गया है। यहाँ पे इंसान को इंसान के रूप में प्रस्तुत किया गया है। इस युग के काव्य में अपने को आवेग, मस्ती और फक्कड़पन भी देखने को मिलता है। हृदय के आवेग को प्रमुखता देने तथा लक्ष्यों व आदर्शों को बिना किसी द्वंद्व के स्वीकार कर लेने के कारण इस काव्य में एक प्रकार की मस्ती की प्रवृत्ति मिलती है। यह मस्ती जीवन व्यापार के प्रवाह के रास्ते के दार्शनिक प्रश्नों की अनदेखी करती है। फलतः काव्य में गंभीरता अनुपस्थित होने लगती है और उसकी भरपाई एक आवेगमयता या संवेग से की जाती है। जैसे चीर दूँगा विश्व के तूफान को, आज उन्मुख हूँ क्षितिज के पान को।
बस न पूछो प्राण सीमाहीन हूँ, दलित कर दूंगा गगन के गान को। तो इस प्रकार ये रही अंतर्वस्तु uttar chhayawadi kavya की। uttar chhayawadi kavya के कवियों की बात कर लें, थोड़ा सा आपको जानकारी होनी चाहिए कि इसके प्रमुख कवि कौन रहे। तो इसमें रामधारी सिंह दिनकर, हरिवंश राय बच्चन, माखनलाल चतुर्वेदी, बालकृष्ण शर्मा नबीन, भगवती शरण वर्मा और नरेंद्र नरेंद्र शर्मा आदि के नाम शामिल होते हैं। तो इस प्रकार यहाँ हमने देखा अंतर्वस्तु को। ये पिछले पांच प्रश्न पत्रों में सिर्फ एक बार यहाँ से प्रश्न आया है, फिर भी मैंने करा दिया है कि अगर यहाँ से प्रश्न आ भी जाए तो आप करने में सक्षम रहें। वैसे जितना पीछे बताया गया अगर आप उतना भी करके जाते हैं तो आप बेहतर परफॉर्म करेंगे, अच्छा करके आएंगे। फिलहाल कुछ और इम्पोर्टेंट वीडियोज होंगे वो आपको प्रोवाइड कराए जाएंगे, उसको भी देख के जाइएगा। मिलते हैं अगले वीडियोज के अंदर, देखते रहिए। हेल्पफुल रहता है तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और शेयर भी करते रहिए। धन्यवाद।